हेलो फ्रेंड्स, Vardhan Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश जूनियर टीचर वैकेंसी से संबंधित जो सीरीज हमारी साइंस की चल रही है उसमें क्लास नंबर 25 पढ़ेंगे, ठीक है, 25। इससे पहले आज ही हम लोग क्लास नंबर 22, 23, 24 को पढ़ चुके हैं, इन तीनों को पढ़ चुके हैं और ये चौथी वीडियो आज के दिन ही आपको यहाँ पे मिल रही है, ठीक है। तो चार वीडियो आज हमारी कंप्लीट हो जाएंगी और इसके बाद तीन वीडियो क्लास नंबर 26, 27 और 28, ये तीनों आपको कल मिल जाएंगी। और आपके कल तारीख है आपकी 5 अप्रैल, ठीक है। तो मेरा वादा यहाँ पर ये वाला हो जाएगा, पूरा हो जाएगा, ठीक है। 5 अप्रैल को आपकी कक्षा 8 तक की एस सी ई आर टी पूरी कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद परसों से हम लोग इसके क्वेश्चंस को डालेंगे और जो मैथ्स के बचे हुए हैं चैप्टर्स, 2 से 3 चैप्टर हैं, उनको हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग जो अन्य बातें हैं उनके बारे में बात करेंगे आगे कि कैसे तैयारी करनी है, ठीक है। अब जैसे कोरोना के हालात दिख रहे हैं उस हिसाब से तो ऐसा लग रहा है कि मतलब काफ़ी लोग चाहते भी हैं कि पेपर हो जाए जल्दी, लेकिन जैसे कोरोना के हालात चल रहे हैं, जो कहर उनका चल रहा है, उस हिसाब से तो मुझे लग रहा है कि हो सकता है, क्योंकि पीएनपी तो कह रही है, अभी भी कह रही है कि वो 18 तारीख की अपनी तैयारियां कर रही है, लेकिन सिर्फ एक दिन लगेगा, शासन की तरफ से एक नोटिस जाएगा और उनकी तैयारियां धरी की धरी रह सकती हैं, ठीक है। लेकिन आप, आप, आप लोग अपनी 18 अप्रैल के हिसाब से तैयारी करते रहिए, ठीक है। बाकी तो जैसा होगा वो आगे पता ही चल जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। सबसे पहले देखिए, ये दिव्यांगता है एक चैप्टर और दू-, और दूसरा है हमारा फसल उत्पादन। तो यहाँ पे देखिए दिव्यांगता की जगह यहाँ पे लिखा है विकलांगता, ठीक है। तो अब दिव्यांगता, विकलांगता की जगह दिव्यांगता शब्द यूज किया जाता है, ठीक है। दूसरा है फसल उत्पादन, ठीक है। इन दोनों चैप्टर्स को हम लोग आज की वीडियो में पढ़ेंगे। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कौन-कौन से चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट है। काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, इनको हम लोग देखते हैं। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें उन्हीं को देखते हैं। दिव्यांगता एक व्यापक शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ किसी अंग की बनावट में कमी होता है। दिव्यांगता के अनेक अर्थ हैं। एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने में असमर्थता, सुनने संबंधी दोष एवं दृष्टि में कमी को दिव्यांगता माना जाता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के अनुसार अक्षमता किसी व्यक्ति को अलग-अलग तरह से प्रभावित करती है। किसी अंग विशेष की कार्यक्षमता का सीमित होना जिससे दिन प्रतिदिन की क्रियाएं प्रभावित होती हैं, उसे दिव्यांगता कहा जाता है, ठीक है। तो ये दिव्य-, दिव्यांगता के बारे में हो गया। आगे देखिए, दिव्यांगता का तात्पर्य शारीरिक या मानसिक अक्षमता होती है। शारीरिक अक्षमता में पेशीय एवं स्नायु संबंधी विकार तथा हाथ पैर ना होना आदि शामिल होते हैं, जबकि मानसिक अक्षमता में मानसिक बीमारी एवं मंदबुद्धि आदि शामिल किए गए। दिव्यांगता के कारण एवं लक्षण, तो एक तो जन्मजा-, जन्मजात होती है, इसमें जन्मजात दिव्यांगता जन्म से ही परिलक्षित होती है या अनुवांशिक अथवा गर्भ के दौरान संक्रमण, विकिरण या दवाओं आदि के दुष्प्रभाव से हो सकती है जन्मजात दिव्यांगता। और उपार्जित दम-, दिव्यांगता क्या होती है? ये जैसे कोई दुर्घटना हो गई या किसी कारणवश कुछ हो जाता है, आ-, दुर्घटनाएं या आकस्मिक आघातों की स्थिति में शरीर के किसी अंग का क्षतिग्रस्त होना, ये उपार्जित दिव्यांगता कहलाता है।
आगे देखते हैं दिव्यांगता के प्रकार कौन से कौन से हैं। तो प्रकार में सीधे सीधे देख लेते हैं। दृष्टिबाधिता, आंखें हमारे आसपास की चीज़ों को देखने के लिए सक्षम बनाती है। देखने की क्षमता को विजन, आई साइट या दृष्टि कहा जाता है। दृष्टिबाधित व्यक्ति पूर्ण से या आंशिक रूप से देखने में अक्षम होता है। अब ये देखिए लोकोमीटर दिव्यांगता, ये क्या होता है इसके बारे में जान लीजिए कि ऐसी चीज़ों को लाया जाता है अक्सर। तो लोकोमीटर दिव्यांगता क्या होती है? हड्डियों, जोड़ों या मांसपेशियों की अक्षमता को, हड्डियों से संबंधित, जोड़ों से संबंधित या मांसपेशियों से संबंधित जो अक्षमता है उसे लोकोमोटर दिव्यांगता कहते हैं। यह दिव्यांगता पोलियो, रीढ़ की हड्डी में चोट लगने से, सेरेब्रल पैरालिसिस, फ्रैक्चर आदि के कारण होती है। इसमें प्रभावित अंगों की हड्डियों की बनावट एक कार्य समान नहीं रह जाती है, ठीक है, सामान्य नहीं रह जाती। मानसिक दिव्यांगता या बौद्धिक अशक्तता, मानसिक दिव्यांगता में सूझबूझ, तर्क एवं ग्रहण क्षमता का अभाव होता है, इसे मानसिक मंदता कहते थे, ठीक है। अब आगे देखिए, इसमें देखिए श्रवण दिव्यांगता क्या होता है। किसी व्यक्ति का पूरी तरह से ध्वनि सुनने में अक्षम होना श्रवण दिव्यांगता कहलाता है, या कान के पूर्ण विकास के अभाव या कान की बीमारी या चोट लगने की वजह से हो सकता है। सुनना सामान्य रूप से बोलने एवं भाषा के लिए प्रथम आवश्यकता है। बच्चा परिवार या आसपास के वातावरण में लोगों की बोली सुनकर ही बोलना सीखता है। श्रवण बाधिता के कारण बच्चा बोलने में सक्षम नहीं होता। अक्सर आपने देखा होगा जो लोग बहरे होते हैं, मतलब जो लोग सुन नहीं सकते हैं, श्रवण मतलब सुन नहीं सकते, वो बोल भी नहीं पाते, क्योंकि जब उन्होंने कुछ सुना ही नहीं है, जब सुनेंगे तभी तो बोलना सीखेंगे, जब उन्होंने कुछ सुना ही नहीं तो बोलेंगे कैसे, तो वो लोग बोल भी नहीं पाते। अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डिसलेक्सिया, डिस्ग्राफिया, इनके बारे में जान लीजिए। डिसलेक्सिया पढ़ने लिखने से संबंधित विकार है, मतलब पढ़ने और लिखने से संबंधित विकार है, ठीक है, जिसमें बच्चों को शब्द पहचानने, पढ़ने, याद करने और बोलने में परेशानी होती है। डिसलेक्सिया से ग्रसित बच्चे अक्षरों और शब्दों को उल्टा पढ़ते हैं, कुछ अक्षरों का उच्चारण भी नहीं कर पाते। इनकी उच्चारण क्षमता सामान्य बच्चों की अपेक्षा काफ़ी कम होती है। यह 3 से 15 साल के बच्चों में सामान्यतः पाया जाता है। डिसलेक्सिया कोई मानसिक रोग नहीं है, ठीक है, ये बच्चों में पाया ही जाता है सामान्यतः। डिस्ग्राफिया, डिस्ग्राफिया क्या, ग्राफ मतलब बनाना होता है एक तरीके, ठीक। डिस्ग्राफिया सुसंगत, अच्छे ढंग से रूप से ना लिख पाने की एक अक्षमता है, मतलब अच्छे से लिख नहीं पाना। यह एक दिमागी बीमारी की पहचान के रूप में चिन्हित है। डिस्ग्राफिया एक प्रकार का लेखन विकार है जो लेखक के कौशल पर असर डालती है। इसे स्पेलिंग, हस्तलेखन और शब्दों, वाक्यों और पैराग्राफों को संयोजित करने जैसे कौशल बाधित होते हैं, ठीक है। सही रूप से लिखने में इसमें दिक्कत होती है। चोट लगने पर प्राथमिक उपचार, ठीक है, प्राथमिक उपचार चिकित्सा सुविधा मिलने से पहले तक पीड़ित व्यक्ति की स्थिति को बिगड़ने से बचाने तथा कुछ आराम देने के लिए होता है। प्राथमिक उपचार चिकित्सक का विकल्प नहीं है, मतलब किसी की चोट लग गई या दुर्घटना हो गई तो चिकित्सक से पहुंचने से पहले जो उपचार दिया जाता है उसे प्राथमिक उपचार कहते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर प्राथमिक उपचार कर दिया तो चिकित्सक को दिखाना ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ लिखी है। अब देखिए प्राथमिक उपचार पेटी में निम्नलिखित वस्तुएं होती है, कौन कौन सी फर्स्ट एड में कौन कौन सी चीज़ें होती है? कैंची, थर्मामीटर, चम्मच, गिलास, साबुन, तौलिया, माचिस, टॉर्च, खपच्ची और ऊपर लिखा है रुई, पट्टी, गाज, पिन, ये सारी चीज़ें इसमें होती हैं।
ठीक है, कुछ दवाइयाँ होनी चाहिए जैसे paracetamol, Dettol tincture, glucose, ORS का पैकेट, पेनबॉम, एंटीसेप्टिक क्रीम्स, नमक, शक्कर आदि। ठीक, पैरासीटामोल टैबलेट काहे के लिए होते हैं? बुखार उतारने, ग्लूकोज तथा ORS का पैकेट उल्टी चक्कर रोकने का काम करता है। एंटीसेप्टिक क्रीम तथा डिटॉल घाव को संक्रमण से बचाने के लिए उपयोग करते हैं। आगे देखिए, दिव्यांगता के प्रति राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय प्रयास पर स्तर पर प्रयास। भारतीय पुनर्वास परिषद अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के अंतर्गत, तो भारतीय पुनर्वास अधिनियम कब लागू हुआ था? उन्नीस सौ बानवे। ठीक है, निम्नलिखित सात राष्ट्रीय संस्थान हैं जो इस क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं, वे इस प्रकार हैं। शारीरिक विकलांग संस्थान कहाँ है? नई दिल्ली। राष्ट्रीय दृष्टि विकलांग संस्थान देहरादून में है। राष्ट्रीय आर्थोपेडिक विकलांग संस्थान कोलकाता में है। राष्ट्रीय मानसिक विकलांग संस्थान सिकंदराबाद में है। राष्ट्रीय श्रवण विकलांग संस्थान मुंबई में है। राष्ट्रीय पुनर्वास तथा अनुसंधान संस्थान ये आपका कटक में है। और राष्ट्रीय बहुविकलांग सशक्तिकरण संस्थान ये आपका चेन्नई में है। तो ये पता होना चाहिए कहाँ ये संस्थान है। ठीक, कुछ और भी जाने इसमें देखिए क्या लिखा है। तीन दिसंबर 2015 को विश्व दिव्यांग दिवस अवसर पर प्रदान किया गया। ठीक है, राष्ट्रीय दिव्यांग सब व्यक्तियों को सशक्तिकरण के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार को सर्वश्रेष्ठ राज्य का राष्ट्रीय पुरस्कार कब दिया गया था? तीन दशमलव तीन दिसंबर 2015 को। ये कुछ खास नहीं है इसमें। अब बस हाँ ये चीज़ देख लीजिए, चालीस प्रतिशत या उससे अधिक किसी भी प्रकार की अक्षमता वाले व्यक्ति को दिव्यांग कहा जाता है। ठीक है, तो प्रतिशत के हिसाब से उनको आरक्षण जैसे नहीं, रेलवे में सफ़र फ्री होता है या फिर राज्य की जो बस सेवा होती है वो आपको फ्री मिलती है। ठीक है, तो ये सब चीज़ें आपके परसेंटेज के हिसाब से होता है कि कितने परसेंट प्रतिशत का मतलब आपका जो जो भी दिव्यांग होते हैं उनका कितने प्रतिशत का वो सर्टिफिकेट बना होता है। ठीक है, कुछ और भी जाने, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शारीरिक रूप से अक्षम व्यक्तियों के लिए पैरा ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले पैरा ओलंपिक का खेलों का आयोजन कब? 1960 में कहाँ किया गया था? रोम में, ठीक, इटली में। प्रत्येक वर्ष तीन दिसंबर को विश्व दिव्यांग दिवस के रूप में मनाया जाता है। वर्तमान में 21 प्रकार की अक्षमताओं को दिव्यांगता की श्रेणी में रखा गया। कितने प्रकार की? तो 21 प्रकार की हो गई। अब देखिए नेक्स्ट चैप्टर है फसल उत्पादन। ठीक, इसको हम लोग देख लेते हैं फसल उत्पादन को। ठीक, इसमें देखते हैं यहाँ की लगभग 70% आबादी कृषि पर निर्भर है। ये तो हम लोगों को पता ही है कि भारत की लगभग 70% आबादी अभी भी कृषि पर निर्भर है। अब यहाँ देखें, किसी स्थान पर उगा, उगाए गए एक ही प्रकार के उपयोगी पौधे के समूह को फसल कहते हैं। ये फसल की यहाँ पे परिभाषा दी गई है। ठीक, जैसे गेहूं की फसल, आलू की फसल, ये सारी फसलें हैं। अब देखिए, देखिए तीन प्रकार की यहाँ पे इस, इस स्पेशल प्रकार की फसलों के किस्म है। एक होता है खरीफ, एक होता है जायद, एक होती है रबी। तो पहले देखिए जून से अक्टूबर तक उगाई जाने वाली फसल खरीफ की फसल होती है। इसके अंतर्गत क्या क्या आता है? मक्का आता है, चावल, मूंगफली। ये क्या है? ये आपकी खरीफ की फसल है। जू, जून से अक्टूबर, ये आपको पता होनी चाहिए। यही तीन चीजें कब उगाई जाती हैं, फसल का नाम क्या है और इसके अंतर्गत कौन कौन सी फसलें आती हैं। नवंबर से अप्रैल माह तक बोई जाने वाली, अब देखिए नवंबर से अप्रैल तक बोई जाने वाली जो फसलें हैं उनको रबी की फसल कहा जाता है। इसके अंतर्गत गेहूं, सरसों, चना, आलू इत्यादि बोए जाते हैं, ठीक। और लास्ट है मार्च से जून तक बोई जाने वाली फसल जायद फसल कहलाती है, जिसमें मूंग, उड़द, खीरा, ककड़ी, तरबूज ये सारी चीजें आपकी आती हैं, ठीक। मिट्टी तैयार करना, अब देखिए जिस मिट्टी में बालू की मात्रा अधिक होती है उसे बलुई मिट्टी कहते हैं, ठीक। मिट्टियों के प्रकार यहाँ पे एक तरीके से देखिए, जिस मिट्टी में बालू की मात्रा अधिक होती है उसे बलुई मिट्टी, नाम से ही पता चला बलुई मिट्टी। फिर देखिए जिस मिट्टी में बालू की मात्रा कम तथा मिट्टी के कण छोटे होते हैं चिकनी मिट्टी कहलाती है। बलुई मिट्टी, बलुई और चिकनी मिट्टी का मिश्रण दोमट मिट्टी कहलाता है, दोनों को मिला के, ठीक। देखिए मृदा के पोषक तत्व उर्वरक, ठीक है। अब इसमें देखिए पौधों के लिए आवश्यक पोषक तत्वों को तीन भागों में बांटा गया। मुख्य पोषक तत्व इसमें कार्बन, हाइड्रोजन, ठीक, कार्बन है, हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन को पौधे जल एवं वायु से प्राप्त करते हैं, ठीक है। पौधे जो है वो जल एवं वायु से प्राप्त करते हैं कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को, जबकि नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम को भूमि से प्राप्त करते हैं। गौण पोषक तत्व में कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर आदि पौधे को मृदा से प्राप्त होते हैं, ठीक, ये गौण पोषक तत्व हैं। अब सूक्ष्म पोषक तत्व में लोहा, तांबा, जिंक आदि हैं, ठीक। इसके बाद देखिए खेत में जब एक ही फसल वर्ष दर वर्ष लगाई जाती है तो भूमि की पोषकता प्रभावित होती है। इसके लिए एक फसल के बाद दूसरी विकल्पी फसल लगाने की प्रथा है। जैसे गेहूं की फसल के बाद दलहन की फसल लगाई जाती है, जिससे भूमि की उर्वरकता बनी रहती है। इसे फसल चक्रण कहते हैं। तो यहाँ पे फसल चक्रण से संबंधित यहाँ पे बातें थी। खाद क्या है? खाद कार्बनिक पदार्थों का मिश्रण है। पौधों तथा जानवरों के अपशिष्ट जैसे गोबर, बेकार साग सब्जी, पौधे, पत्तियां तथा अन्य जैव अवशेष से प्राप्त कार्बनिक पदार्थ खाद कहलाते हैं। इन अपशिष्ट पदार्थों को एक गड्ढे में एकत्रित करके मिट्टी से ढक दिया जाता है तथा सूक्ष्म जटिल कार्बनिक पदार्थों को सरल कार्बनिक पदार्थों में अपघटित कर देते हैं। इस प्रकार तैयार की गई खाद कंपोस्ट कहलाती है, ठीक, कंपोस्ट खाद कहलाती है। खाद के माध्यम से पोषक तत्व यदि पूरे ना पड़ते हों तो रासायनिक उर्वरकों का उपयोग किया जाता है, <clears throat> ठीक है। तो इसमें देखिए प्रमुख रासायनिक उर्वरक urea, ammonium sulphate, potassium nitrate, super phosphate तथा सुपर फास्फेट ऑफ लाइम और इत्यादि हैं। ये सारे आपके रासायनिक उर्वरक हैं। आगे देखिए नाइट्रोजन चक्र एवं नाइट्रोजन स्थिरीकरण, ये क्वेश्चन अक्सर आता रहता है, पिछले साल यूपीटेट में भी आया था स्थिरीकरण से संबंधित नाइट्रोजन के। तो यहाँ पे देखिए वायु में प्रचुर मात्रा लगभग उनहत्तर परसेंट जो है आपकी नाइट्रोजन है। वायुमंडल की नाइट्रोजन को घुलनशील नाइट्रेट में बदलने की क्रिया नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहलाती है। पौधे नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स के रूप में निम्नलिखित विधियों द्वारा प्राप्त करते हैं।
सूक्ष्म जीवों द्वारा, जीवों द्वारा कैसे करते हैं? जैसे सूक्ष्म जीव जैसे एजेक्टोबैक्टर आदि बैक्टीरिया वायुमंडल की नाइट्रोजन को घुलनशील नाइट्रेट में बदलते हैं। इसके अलावा दलहन कुल के पौधों के दलहन कुल के पौधों की जड़ों में गांठें पाई जाती है जिसमें सूक्ष्म जीवाणु राइबोजियम पाए जाते हैं। ये जीवाणु वायुमंडल की स्वतंत्र नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदलते हैं जिनका उपयोग पौधों द्वारा किया जाता है। तो किसके द्वारा? यहाँ पे राइबोजियम, राइजोबियम सॉरी राइजोबियम द्वारा यहाँ पे नाइट्रोजन का स्थिरीकरण हो रहा है। फिर देखिए तड़ित एवं वर्षा द्वारा, तेज वर्षा के समय बिजली कड़कने पर नाइट्रोजन के ऑक्साइड बनते हैं जो वर्षा के जल में घुलकर अम्ल बनाते हैं। या अम्ल वर्षा के साथ भूमि पर गिरता है तो कैल्शियम मैग्नीशियम को उसके घुलनशील नाइट्रेट में बदल देता है और जल में घुलकर ये लवण जड़ों तथा द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं। ठीक है, इसके बाद रासायनिक उर्वरक द्वारा, यहाँ पे देखिए पौधों तथा जंतुओं के मृत होने पर सूक्ष्म जीवाणु द्वारा इनका अपघटन होता है और नाइट्रोजन पुनः वायु में मिल जाती है। यह प्रक्रिया नाइट्रोजन चक्र कहलाती है। इसके द्वारा वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा स्थिर बनी रहती है। कटाई एवं मड़ाई क्या होता है? कटाई तो पता ही है, ठीक है। कटाई क्या होता है? जब फसल तैयार होने के बाद उसे दराती या फिर किसी चीज़ से जो काटने वाली चीज़ है, हंसिए दराती आदि से काट लिया जाता है, इसी को क्या कहा जाता है? कटाई। और मड़ाई क्या कहते हैं? फसल के दानों को भूसा अलग करने कर, फसल के दानों से भूसा को अलग करना मड़ाई कहलाता है। ठीक है। हरित क्रांति एवं फसल समुन्नति, अब यहाँ पे देखिए कृषि के सुधार लाने के उद्देश्य से के इसके लिए प्रयास 1960 से शुरू किए गए, इसे हरित क्रांति कहते हैं। तो हरित क्रांति की शुरुआत कब से हुई थी? 1960 से। समुन्नत किसने, किस किसमें? गेहूं की सोनालिका कल्याण सोना, ये गेहूं की समुन्नत किस्में हैं। धान की जो किस्में हैं वो हैं जया, पद्मा, पूसा 215 और मक्का की जो है वो गंगा और रंजीत है। ठीक है, ये किस्में हैं इसमें। अब गाय की देसी नस्ल, गाय की नस्ल में साहिवाल, सिंधी, देवनी, ये गाय की देसी नस्ल है। गाय की विदेशी नस्ल में होलस्टीन, फ्रेजियन है। भैंस की नस्लों में मुर्रा, मेहसाना, सुखी, जीली, ये प्रमुख नस्लें हैं। कुक्कुट पालन क्या है? अंडे एवं मांस प्राप्ति के उद्देश्य से मुर्गी, बतख इत्यादि पक्षियों को पालना कुक्कुट पालन कहलाता है। देखिए उष्मायन काल किसे कहते हैं? अगर क्वेश्चन आ जाए उष्मायन काल किसे कहते हैं, तो मुर्गी अंडे पर बैठकर इसे 21 दिन तक सेती है, इस अवधि को उष्मायन काल कहते हैं। इससे अंडे को नमी एवं उष्णता मिलती है, या अंडे में भ्रूण के विकास एवं अंडों के स्फुटन में सहायक होती है। कितना बचा है इसको देख लेते हैं। White legged horn island red, I L S red मुर्गी की उन्नत किस्में हैं, ये मुर्गी की किस्में यहाँ पे दी गई हैं। मत्स्य पालन, यह जंतु प्रोटीन का एक समृद्ध स्रोत है। जो मछली है वो एक जंतु प्रोटीन का एक समृद्ध स्रोत है। साग और कॉड जैसी मछलियाँ से प्रचुर मात्रा में मछलियों का तेल मिलता है, जिसमें विटामिन ए और डी पाया जाता है। मछलियों की पूंछ, पंख एवं हड्डियों का उपयोग खाद के रूप में किया जाता है। अब देखिए, जल स्रोत के आधार पर मछलियों को दो वर्गों में बांटा गया। तालाब, झील, नहर एवं नदी में पाई जाने वाली मछली अलवणीय मछली कहलाती है, जैसे कटला, रोहू आदि। जबकि सागर, महासागर में पाई जाने वाली मछली जैसे टूना, कार्ड, लवण जल मछली है। बड़े स्तर पर मछली पालना मत्स्य पालन कहलाता है। ठीक है, तो इस तरीके से ये भी चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया और दो दोनों चैप्टर हमारे ये कंप्लीट हो गए। दस तक जो चैप्टर है हमारे कंप्लीट हो गए। अब सात चैप्टर और बचे, उनको मैं तीन वीडियो में आपको कंप्लीट करके आपको कल आपको प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, तो आपका कल तक एस सी आर टी के जो एर्थ क्लास की बुक है वो भी कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, अगर कोई भी कमी हो तो वो प्लीज़ बताइएगा, और जब कोई सवाल हो आपके मन में वो भी आप लोग बता सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।